नमस्का दोस्तो ओटाफर्श नेंड के इस चैनल पर स्वागत है और आज आपके लिए वीडियो लेकिया हूँ 2020 टोयटा फॉर्टूनर फेस्लिप कहा जाए या फिर आने वाली टोयटा फॉर्टूनर यानि की अपकमिंग टोयटा फॉर्टूनर 2020 इसकी सारी जानकारी दोस् इसकी सारी जानकारी दोस्तो आप इस वीडियो में मिल जाएगी तो गाईस अगर आप चैनल पे नए हो तो चैनल को कदी जबी से सब्स्क्राइब और साथ में बेल आइकन को फ्रेश कर दीजे ताकि कोई भी आउपडेट दोस्तो मिक्स ना कर पाए जब भी दोस्तो हम बात करते हैं टोयटा की तो हमारे मन में टोयटा फोर्चुनर सबसे पहले आजाती है और मैं भी जानता हूँ दोस्तो की आप सब लोगों की जितनी भी फैवरेट का लिस्ट होगी उसमें टोयटा फोर्चुनर का नाम होगा ही होगा अगर दोस्तो आप Toyota Fortuner को पसंद नहीं करते हैं तो मुझे आपनी जो फैवरिट्स कार है सबसे ज़ादा वो मुझे कॉमेंट सेक्षन में दोस्तों जरू बदाईए तो चल ये शुरू करते हैं सबसे पहले बात करते हैं आने वाली 2020 Toyota Fortuner की अगर इस कार की में उसकी 2020 जो Fortuner आएगी उसकी एक्सेक्टे प्राइस बताओ तो 28.23 लेक रुपिस से स्टार्ट होगी और 34 लेक रुपिस भी आपको ये कार मिल जाएगी मतलब साफ है दोस्तों कि अभी हाल में जितनी मार्केट आपको उसकी प्राइस दिखने को मिलेगी उससे 10% ज्यादा मिलेगी आने वाली 2020 Toyota Fortuner में तो लेकिन इसमें आप दोस्तों जो Toyota Fortuner आएगी वो सबसे ज्यादा फीचर लोडेर SUV होगी उसमें आपको काफी ज्यादा आपको improvement मिलेगा जो mechanical लिकाया जाए या फिर उसकी exterior दिखा जाए उसकी जो design philosophy होगी वो काफी change की है और आप लोग जानते ही है कि Toyota एक Japanese automaker company है तो Japanese automaker हर कुछ ऐसा ही चाता है कि जो इसका look से Toyota Fortuner International market में भी काफी अच्छी selling रहती है तो इस car को internationally जो globally look दिया जाए उसकी design इसी साब से बना दिया जाएगी ताकि उसकी जो philosophy हो उस पे आपको बढ़ जाएगी अगर उसकी अम बात करें दोस्तों exterior की तो आप देख सकते है अपने screen पे तो आप front look है पुरा chain दिखने को मिल जाएगा रियर सीट से अगर रियर की profile की बात करें तो वो भी आपको chain दिखने को मिल जाता है दूस्तों Fortuner पहले से ही एक dominating SUV है रही हुई है 2009 से जब से Indian market में launch हुई है तब से और जब से ये कार Indian market में launch हुई है तब से अगर कहा जाए कि Toyota की सबसे पहली कार ये Fortuner सबसे ज़्यादा पसंगी दर बनाने वाली और अपनी brand के नायम Indian market में बनाने वाले होगी तो ये साथ Toyota Fortuner ही हो सकती है और उसकी जो bold design आती है embossing presence होती है उसकी जो आपको उसकी distinctive look लगती है जब Indian road पे चलती है तो काफी अच्छी लगती है और साथी को ऐसा बंदा होगा जो Toyota Fortuner को नहीं पहचेंता होगा और Toyota की legendary promise हो रही हुई है अपनी durability, अपनी quality, अपनी reliability, अपनी service तो इस सारी बाते है दोस्तों Toyota हमें सा अच्छे सच्छी देते है और off-roading capabilities के आप बात करें या फिर city driving के बात करें तो आने वाली 2020 जो Toyota Fortuner होगी वो काफी बहती मिलने वाली है मैंने पहले भी बताया इसमें आपको features भी काफी सारे मिलने वाले है जैसे कि आपको इस कार में 7 standard airbags मिल जाएगे ABS मिल जाएगा, भी TBD मिल जाएगा and brake assist आपको जरूर मिलने वाला है और जो 2020 जो Toyota Fortuner's platform होगा वही रहेगा जो आपको अभी previous generation में मतलब market में जो चल रही है वही आपको मिलेगा, April और May 2020 को launch की जा सकती है और मैं इन बात दोस्तों आती है उसकी engine power की, तो क्या इस कार में आपको engine power बदला जाएगा तो दोस्तों मैं आपको बता देता हूँ, लेकिन एक end में भी मैं आपको जितने भी petrol और diesel engine आएगा उसका एक screen sword मैं आपके साथ share कर दा हूँ, वीडियो के end में जितने भी engine मिलने वाला है उसकी specifications, maximum power के साथ, इसका screen sword मैं आपके साथ address इस वीडियो में कर दूँगा तो दोस्तों बात करें उसकी engine power की, तो 2020 में आपको petrol engine जो मिलेगा फॉर्चुनर में तो दो variants मिलेगे, जिसमें आपको manual and automatic option मिलेगा and diesel आपको continue जो आपको 5 variants मिलते है, जैसे की manual 4x2, manual 4x4, automatic 4x2 and automatic 4x4 हाली में जो launch हुई TRT और जो TRT का sports version आएगा, वो भी अब जद नजदी की market में इस car को भी launch किया जाएगा और 2020 Toyota Fortunus की उसकी features की बात करो, मतरब जो key features है, उसमें आपको advanced touchscreen system मिल जाएगी, electric sunroof मिलेगा और 80 inch के new allowance मिल जाएगे, उसके design जो काफी change दीखने को मिल जाएगी, अच्छी diamonds guard के साथ आपको मिलेगे जगर आप एक SUV कारी को खरीदना चाहते हो, दोस्तों, अगर ये car जब Indian market में launch हो जाएगी, तब compete करेगी अपने segment में आने वाली Ford Anywhere, और जो Hyundai की पहले से 2020 आने वाली है उसके साथ, जो Ford and Mahindra दोनों मिलके XV500 को launch करने जा रहा है, उसके साथ ही इसकी directly rival होगी, बात करते हैं दोस्तों इसकी engine की, तो इस car में आपको दो engine में बताया, अगर इस बात की 2.4L की petrol की बात करूं, तो 163 HP का power मिलेगा, और truck आपको मिल जाएगा 245 NM का, जिसमें आपको 6-speed manual and automatic gearbox का भी option आपको इस car में available होगा, दूसरा diesel engine आपको मिलेगा, जिसमें आपको 2.8L का diesel engine, जिसम engine power की बात की जाए, तो अगर इसकी mileage की बात करूं, तो आपको petrol की में, जो manuals आईगा, उसमें आपको 10 kmpl की mileage के लिम करती है, और diesel manual में, आपको 11 kmpl की mileage क्लेम करती है, और वैसे petrol automatic की बात करऊ, तो 9 kmpl अवरेज आपको company claim करती है, और diesel में, आपको diesel automatic जो आएगा, उसमें तो दोस्तों वीडियो को पसंद आयों तो लाइक कर दीजिएगा वैसे तो दोस्तों आपको बता दू कि जो 2020 टॉयटा फॉर्चुनर के आने वाली है उसकी जितनी ज्यादा आपको अभी तक जानकारी नहीं मीरी होगी इस वीडियो में अगले वीडियो में मैं इससे भी ज् कान तक दिखने के लिए